पश्चिम बंगाल के सफ़र पे चुनावी चर्चा के लिए आज हम पहुँचे हैं कलकत्ता में। कलकत्ता का ऐसी मार्केट है, यहाँ आइए हम जानते हैं स्थानीय व्यापार के व्यापार के लोगों से, स्थानीय व्यापारियों से कि क्या स्थिति रहेगी इस बार चुनाव में। हल्ला तो बहुत मचा है। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है भीम वैद।
इस बार पश्चिम बंगाल में चुनाव काफ़ी सरगर्मी है, सभी पार्टियां काफ़ी दमखम के साथ उतर रही। ज़मीनी हकीकत क्या है यहाँ की?
ज़मीनी हकीकत यही है कि इस बार ममता जी का सुपड़ा साफ है और bjp का आने का चांस है।
इसके पीछे आखिर पृष्ठभूमि क्या है? इसके पहले bjp यहाँ एकदम नगण्य थी, अचानक bjp का उभार हो रहा है, इसका क्या कारण है?
इसका कारण यही है कि वेस्ट बंगाल के अंदर कोई भी तरह का कुछ भी डेवलपमेंट नहीं हो रहा है। सब न यहाँ पर ब्रिज, फ्लाई ओवर ब्रिज बन रहा है, न और बन रहा है। एक फ्लाई ओवर ब्रिज ये बनने का था, वो जो है सो गिर गया बीच में, उसमें हजारों करोड़ रुपए लग गया और वो ऐसे ही पड़ा हुआ है।
अच्छा, फ्लाईओवर की बात की फ्लाईओवर की बात की है तो ये बात सही है कि अन्य शहरों में डेवलपमेंट का काम बहुत तेज़ी से हो रहा है, खासकर निर्माण, लोक निर्माण विभाग में और सेतु निगम में। और पश्चिम बंगाल जो है काफ़ी ऐतिहासिक शहर रहा है और यहाँ पे इसका ना होने के कारण इसके, इसको किसका जिम्मेदार मानते हैं?
इसका जिम्मेदार ये तृणमूल कांग्रेस ही है।
नहीं, इसके पहले भी 20 साल तक यहाँ वामपंथ की सरकार।
हाँ हाँ, इसके पहले भी कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ, कुछ भी डेवलपमेंट नहीं हुआ। यहाँ पर जो भी ब्रिज बनता है या कुछ भी डेवलपमेंट का काम होता है, जिसकी सरकार होती है उसका नेता लोग ही पूरा ठेका लेता है। बालू वही देता है, सीमेंट वही देता है, छड़ वही देता है और सब कुछ डुप्लीकेट नकली देता है और ओरिजिनल का पैसा लेता है।
अच्छा, यहाँ पे ममता जी का जब सरकार आई थी तो काफ़ी जोर शोर के साथ आई थी, लेकिन 10 साल में जनता से अचानक मोह भंग हो गया।
अचानक मोह भंग होने का यही का एक कारण है कि यहाँ कोई भी डेवलपमेंट के नाम पर कुछ नहीं है।
आपको क्या लगता है bjp जहाँ भी है, चाहे केंद्र में है, अन्य राज्यों में है, वहाँ डेवलपमेंट का कार्य चल रहा है?
वहाँ देखिए, और राज्य का ज़्यादा हमको ये पता नहीं है, बाकी गुजरात और को तो देखे हैं कि मतलब अच्छा डेवलपमेंट हो रहा है। अब
नहीं, अन्य राज्यों में जैसे उत्तर प्रदेश में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, मध्य प्रदेश में भी है,
हाँ, तो उत्तर प्रदेश पहले से बहुत अच्छा हुआ है और राजस्थान के अंदर भी राजस्थान की सड़क देखिए, बहुत बढ़िया सड़क हुई है।
तो आप ये मानते हैं कि यहाँ परिवर्तन जरूरी है?
परिवर्तन यहाँ ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। क्यों यहाँ पर एक डेवलपमेंट नहीं होने का एक कारण ये भी है कि वाम मोर्चा आया तो वो जो सो तीस साल तक वही रहा, उसके बाद में ममता जी आई तो बोल रही है कि पूरा हम ही रहेंगे। तो ये ज़रूरी है, यहाँ पर परिवर्तन ज़रूरी है, तब जा कर के मतलब कुछ काम होगा।
अच्छा, अन्य राज्यों में हम देखते हैं विकास की बात होती है, चाहे अन्य राज, अन्य चीज़ों की बात होती है, पश्चिम बंगाल में आज भी जो है क्या बोलते हैं तुष्टिकरण की राजनीति।
हाँ, पश्चिम बंगाल के अंदर यही है अपना जो सो ये भाईपो वाली राजनीति है, तो इस राजनीति के अंदर तो मतलब जो कुछ ये होगा नहीं।
तो भारतीय जनता पार्टी तो कहती है कि हम मतलब एकता और की बात करते हैं, और किस मुद्दे पे चुनाव लड़ी जाएगी?
इस बार bjp वाला तो यही बोल रहा है कि मतलब जो सो ये बंगाल का हम ये करेंगे, उदारीकरण करेंगे और रतन टाटा को भी वापस लाएंगे, बंगाल के अंदर फैक्ट्री लगाएंगे। यहाँ पर जितना बंगाल में ये उद्योग धंधा था पूरा का पूरा ख़त्म हो गया, फिनिश हो गया। एक टाइम था कि यहाँ बंगाल में ही उद्योग धंधा था।
उद्योग की बात करते हैं तो हम देखते थे कि पहले यहाँ मिलें बहुत बड़े पैमाने पर चलती, जो उत्तर प्रदेश बिहार के ज़्यादा से ज़्यादा कामगार यहाँ पे कार्य करते थे, वो मिलें बंद हो गई। क्या ऐसा लगता है कि उनको वो, वो रहती तो यहाँ उद्योग के और अवसर बनते?
क्या चाहिए?
यहाँ पे जो पेटुआ की मिल चलती थी, जो बड़े पैमाने पर उत्तर प्रदेश और बिहार,
हाँ, तो वो सब मिल अगर रहती, जैसे एक मिल रतन टाटा की यहाँ पर फैक्ट्री लगने को थी, उसको भी ममता जी ने उखाड़ करके फेंक दिया।
लेकिन उसी फैक्ट्री, जो आप फैक्ट्री की बात किए, उसी फैक्ट्री के मुद्दे पे तो ममता जी सत्ता में आई थी।
हम्म? उसी फैक्ट्री के मुद्दे पर सत्ता में आई थी, बाकी जो वो बात बोली थी वो बात तो किसी के साथ वो की नहीं।
उसी फैक्ट्री के मुद्दे पे।
तो वहाँ की जनता अब एकदम दुखी है कि हम लोग बहुत बड़ा मूर्ख बन गए हैं कि ममता जी बोली ये कर देंगे, वो कर देंगे, वो कर देंगे, कुछ नहीं किया। ज़मीन भी हाथ से गई, उसमें ज़मीन में पूरा में केमिकल जो है सो ये डाला गया है और कोई वहाँ पर जो है सो कुछ न तो वो खेती कर पा रहा है, न उन लोग को मतलब कुछ ये हुआ। नहीं तो वहाँ की जगह, वहाँ की जनता सब चमन हो जाती।
ये एसी मार्केट मार्केट के हमारे स्थानीय व्यापारी थे जो चुनावी चर्चा के में हमारे साथ थे। अभी हम बहुत जल्द ही अन्य लोगों से मिलवाएंगे। बाकी खबरों के जुड़े।